पादेक्ष महदे हैं, हम इस नई सरकार के विरोध में खड़े हैं, और सबसे पहले, हम माने मुख्वंत्री जी को धन्यवाद देना चाहते हैं, कि लगतार नौ बार तोनों ने शपत लेकर के इतिहास रचने का कामी से, और नौ बार तो लिया ही महदे, लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया, ऐसा अधुन नजारा हम लोगों ने नहीं देखा, हमान ये दोनों समराग चौदरी जी डिप्ती सियम बने, बड़ी खुशी है कि ये डिप्ती सियम बने, इनका ब्यान हमने देखा, बाजपा जो है इनकी मा, बाजपा पार्टी जो है मा, लेकिन हम तो कहना चाहते है, आरजपी दीन आपकी मा हुई है, उरिजिनल, तो आप तो पहले हमारे दल में ही थे, अच्छा चलिए ठीक, चलिए कोई बात ने, आप आश्विकार कीजिए, लेकिन जनता तो इस बात को जानती है, हावें खुशी है कि साथ में दो डिपि दिपी सीम बढ़े, और विजए सिराइद भी डिपी सीम बढ़े, शिकर पद्पी भी रह लिए नेता विरोधी दल भी रह लिए और इप्टी सिम्भी रह लिए इन्होंने भी तिहास रच दिया एक टम में तीन-तीन पद इन्होंने भी पाल लिए तो यह आप सोचे थे कि नहीं विजाब आप और आपके दिमाग में आया था कि आप एक टम में एक टरम में स्पीकर भी दिप्पी सीम भी और नेता विरोधी दल भी आप बन गए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बधाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे दिये आदर दिये थे हैं और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आए हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्युत में काम करने का मौका मिला और हम लोगों के काम किया मिल करके इसमें कोई दो रहे नहीं, आगे हम सारी बात को भी हम अपने, आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे, अब कई बार मानने मुख्मती जी जो हैं, इस बात को बोलते रहें कि तुम मेरा बेटा जैसाफ हो, कई बार बोलते हैं, और हम भी अपना मानते हैं, अपने ग मन में तो राम हैं लेकिन एक बाद समझना पड़ेगा हम तो नित्रीज जी को एक दश्रत जो पिता है उनके रूप में रहाशा गाजिन मानते हैं कि भाई कई बार जो है इन्हों ने कई बार आप लोगों के सामने में बोलग आप तो यही करेगा यही आगे बढ़ेगा तो चलिए नौजवाने लोग आगे बढ़ेगा आगे काम करेगा लेकिन कई बार मजबूरिया रही होंगी इनकी जैसे दश्रत की मजबूरी थी राज़ा दश्रत की कि राम को जो है बनवास जो है भेज दिया गया लेकिन उस बात को हम मानते हैं कि हम बनवास नहीं आए हैं बलकि हमको इन्होंने भेजा है जनता के बीच उनके सुख और दुख के भागिदार बढ़े पहले बार ही अपने से दूर किये वो भी क्या मजबूरिया रही हमको नहीं पता ना आपको पता किसी को नहीं पता क्या मजबूरिया रही लेकिन इन्होंने पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकलके आया क्या बात निकलके आया कि आप जो है explain कर दीजे आपके उपर जो है मुकदमा है केस है जब दुबारा जब इन्होंने अपनाने का करता है CD और CVI लगा देने का काम करता है दिए हम को आपको इज़द देते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिनी बात समझना पड़ेगा और बिहार की जंता ये जानना चाहती है कि आखिर ऐसा क्या कारण है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं ये तो सब लो कि आपको ये लेना पड़ा है 2020 का हम लोग शुनाओं जीद करके आए मात्र वैमानी के बाद 12,000 का डिफ्रेंस था पूरे महांगर बंदर और NDA में आप क्यों छोड़ के आए आपने यही बोला था ना कि हम NDA इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि हमारे पार्टी को तोरा जा आपने एक्छा था और आपने यह कहा था मर जैंगे मिच जैंगी सबक कहते ही रहते हैं हमिशा लगतारी कहते रहती है कि उस पे उसte हम नहीं जैंगी लेकिन आपने तो यthक आथा कि भाई हम लोगों का एक ही लक्ष है पाणान मंत्री बनना है ना किसी कोकुक मंत्री बनना है। देश भर के विपक्षो को गोल वंद 맞़ करके जो ताना शाह है। उसको दुबाला नहीं आने देना है। इसलिए लें आपएने थें हैं और आप जब गवनर्ण हाउस जें मौह दे तो आप से बोला कि आपका मन नहीं लग घुत आप कने बोला कि संभावे उसको हम लोग ने मुंकिम करके दिखाने का काम किया आपने तो हजार दीज के चुनाओं में क्या कहा था जूट मत बोलेगा देखिए हम आप लोग से उमर में छोटे अपने बाप के पास से लाएगा जेल से पैसा लाएगा नौकली माटेगा और संभावे क्या बोले और हमने उस समय चुनाओं के दौरान रोजगार पर विशेश चुट पर हमने बोला था हमने साइटिफिक अजिम किया रिक्पदे हैं इतनी इतनी है उसको हम लोग जो है भरने का काम करेंगे हमको तो कि इस बात का नहीं है कि हम लोग विपक्ष में आगे हमको तो खुशी है कि उन सत्रा महीनों में जो देश में किसी सरकार ने ने किया उसको हमारी महागर बंदन सरकार ने करने का काम किया आप बताईये आप को याद होगा जब अब वी जेपी को दोखा देना चाहा रहे थे हम तो नहीं आना के सात्व आना चाहते थे यह बात हम आपको कहे भी थे के हम तो नहीं आना चाहते हैं मुक्तमत्री जी लेकिं देश भर के सभी नेताओं का दबाव है कि भाई एक बार दो हजार 24 के चुनाओं में हम लोग एक जूठ हो जाएं और एक जूठ हो करके मोडी जी को हराने का काम करें तब हमने क्या कहा थे मुक्तमत्री जी याद है विजय जी आप भी सामने है हम कहते हैं सरकार में आइंगी हम बहुतaltet देगे और आपके सरकार को कोई खत्रा नहीं होगा आप चलाइए सरकार निफिकल हो करके चलाइए तिक हम लोगों का भीलख्ष है पाजपा को देश से भगाने का क्राम करें समप्रदाइक सक्तियों कुछ जो विशाध़ारा है जो समाज में जहद मोणे का काम करती है उसको हम लोग भंगाने का काम करें इसलिए ना हम लोग एक साथ आये थे और तो कोई कारण नहीं था अब हम को बताना हम नहीं चाहते हैं कि दश्रत तो नहीं चाहते थे राम बनवाज जा लेगे इनके कई जरूर चाहती थी कि राम जो है बनवाज चले जाएं मुख्यमंत्री जी आप हमको बेटा कहें हैं हम चाहते हैं कि आप लंबी उमर रहिए और जो सिल्शला आपने चलाया था उसको जरूर आगे चलाईए उसमें हमारा समथ्थर रहेगा रोजगार बाटिये नौकली बाटिये जो घंधी मैदान से आपने अलान किया था लेकिन क कई को भी पहचानी कौन-कौन ठेक कई बैठा हुआ है आपके पार सम्राइच वादिये पगड़ी पहनते हैं फालतु है करना पहनते हैं उतारने का बात करते हैं इसाब करो फिर उनका सूटिंग चल रहा है मोदे अध बांज ये पगड़ी चलो हाँ मैदान में आप खोलि कि अगरे हम को गलत बात अगरिए शुल लो या ना दो टेशिए ना पर्ठ दिर्मान मिल जाए बहुत क्रिपा होगी आत अगे काम की देगा बठी ना कि बढ़ने कि बढ़ने कि बढ़ने कि बढ़ने कि आपके आप जब बोलेगा इधर सरे को बोलेगा आप सांदिशत बनाए रखें हमें विश्वास है कि हमारे कि एक और चाचा विजद्दक जी रखें यहां हमको जरूर लगता कि इन्होंने जरूर शला दियोगी सब्राठ चौदरी जी को पगड़ी उतार लो हो कि यह नहीं दिये आप तो नेता के साथ देना चाहिए लेकिं कभी कोई सला और लेया चाहिए कि कोई गलत निन्ने ना हो इससे नेता का ही नुक्सान होगा इससे नेता का ही नुक्सान होगा तो इस बात की तो हमको चिंता रहेगी अभी समराज शौधरी जी क्या-क्या बोलते थे उसके हम नहीं जाना चाहिए लेकिन समराज शौधरी जी के पिता भी हमारे दल में रहे हैं और उन पार शब्द मुख्यमंत्री जी के लिए क्या क्या रहा है। वो हम यहां नहीं बताना चाता हूं। आपके भी दिल में है, आपके भी कान में है, आप लोगों के भी होश में है। और पूरा भिहार, बच्चा बच्चा से पूछ लिजे, किसी भी बिहार में बच्चा बच्चा से पूछ लिजे कि क्या होने जाएगा, नितीज जी पे भड़ोसा है कि नहीं है, वो क्या-क्या शब्द का प्रयोग करेगी, जो हम लेना नहीं चाहते। और मोदी जी का गैरंटी तो बहुत मजबूत वाला गैरंटी है। ए, मोदी जी के गैरंटी वालो, क्या मोदी जी गैरंटी लेंगें फिट से पलटेगें कि नेखिछ पलटेगें जरह बताके दिखाँ चरहԱम सब्रादी जीकशत मताओ! प सूझे पलटेगे मोदी जीका का घैरेंटी? खेर, हमको इसकी चिंटा नहीं यह सब्राट चौधरी जी विजे शिराजी जब जहां चेर पे थे व्याकूल मत हो ये खूब जोरी है आप लोगों का कमाल का लगे रहिए लेकिन आप लोग तो क्या-क्या बोलते थे अब उसके तो हमको बठाने का जरूत नहीं है सब लोग जानते हैं कि बतवा का दुमारत तिवारा जो है रटा जाये कहा जाये इसका कोई मतलब नहीं लेकिन एक बात समझ लीजिए कि नितीश कुमार जी आधर दिये हैं कम से कम एक बार बतात को देते हैं कि हम नहीं रहना च कुछ कहा भी देगे अरे भाया मुख्य मंत्री आप मोंक्य मंत्री है सबसे बड़ा दल हमारा है काम सी कभी बढ़ बुला के बोल देना जाए पोडों आपको हम कुछ कोहते हैं आप बताईए हम आपको कुछ कहें है कितना अच्छा हम लोग बात चीद करते थे हर चीज करत इसमें हमेरे मन में कोई खोट अगे और हम लोग एकदम मजबूती के साथ उप्ता गार के खड़े हैं कि आपने जो शंकल मौने मुझमती जी आज तो आप से हम कही सकते हैं आप तो बुलाएं नहीं खुदी चल गए गवर्डराउस लेकिन आज हम इतना तो आप से कह सकते है इसना बात तो कह सकते हैं कि आप बुला लेते हम लोग बात कर लेते नहीं है ठीक है तो उसका भी विवस्था कर देते हैं अगर हमारे सरकार से हमारे मंत्रियों से तिकत है तो फिर से बाहर से समठत देते और कोई माई कालाल हिला देता उस सरकार को इमन में शंका मत क्यों कि हम आपको अपना परिवार समझते हैं हम लोग समाजवादी परिवार के हैं मुधаздался की और इसको ध्यान में लखनाँ चाहिए विजैंदर जी विजैं जी और हम घ्यक्रसेशब Tu मोदी जी को देश में रोकना है आपका भतिजा जंदा उठा करके मोदी जी को पिहार में रोकने करने करने को यह कोई यह कोई पहली बार नहीं है यह कोई पहली बार नहीं है मुक्ठमंत्री जी जो आप लोगों के साथ हम लड़ रहे हैं अके लिए हमारे साथ कॉंग्रेस है माले है बहागर बंदर हम लोगों ने बनाया था 2020 में और 20 में तो क्या रिजर्ट हुआ था उसी के ना पीराज मुक्मत्री जी को एक तीसरी नबर का पार्टी हो गया और चर्चा तो बजार में भी चल रहा है आप मुक्मत्री जी एक और पूरी बिहार की जंता मीजिया के सा आती है अरे कब्जा छुड़वाने चले थे अब तो खुजी कब्जा इन पर हो गया है अब देख लीजिए लेकिन मीडिया जितने मीडिया की लोग है अरे कब्जा ना हो गया है हां आप लोगों पर कुछ लिखने देगा कुछ बोलने देगा तो अब तो कब्जा अफी पर हो गया है खैर जो भी अमिच्छा जी कहते ने हमारा तो दर्वाजा बद्द है खैर उनका क्या उनके बात में दम है बात में दम है खैर हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं और हम लोगों ने 17 महीने काम करकर के दिखाने का काम किया है नौकरिया तो निकली नी है और कई बार मुख्यमंत्री जी जब हम आपसे मिलने गए थे जब सरकार बनाना था हम लोगों को तो मेरा सबसे पहला कंडिशन विजंदर जी आपको याद होगा हम बोले थे कि हम अगर आपके साथ आएंगे तो भाजबा के रोकने के लिए तो आएंगे लेकिन साथ में आप विश्वास दिलाएए कि हमने जो जनता से हमने कमिट्मेंट करने का काम किया कि दस लाख सरकारी नौक निदेगे आप वो करवाईएगा अपने निश्युत में एम कने आप आपने ए सिदार जी होंगे चीक है विजिंदर जी स्टेण चीक है ना और भीट मंतरी थे ना तो शेंट सेंच समय लगी तो सिदार जी को को भेजा गया बहुत खाबला हुख कर यह मधान है हमारा तो सिदार जी कई वॉल रहा है आप किया वादा किया थो हम ठीम मुंक्मंतरी बने फिर भी हमारे पर दिम्हेल्जारी थी ता संधी को बोले हैं नहीं कि भाग जो एक है तो उसके बाद फोन आता है और कहा जाता कि सिधार जी जा रहे हैं अमक्तम्ति जी के भी पंधान सच्छिव हैं वह आपको explain कर लेगे हैं सिधार जी आते हैं पाइल दिखाते हैं कैसे होगा सर कुछ नहीं है पैसा कैसे होगा हमने बोल दिया किसी भी हालत में ये काम हम लोगों को करना है थे आप मेरे पिस्ता जी को बाप का पईशा ला करके दिलाएगा लेकिन इस सतरा महिने में कहां से एक विभाग में एक दिन में सतर दिनों के अंदर दो लाग से भी जादा सरकारी नौकरी कैसे मिला एक्षा सक्ती होनी चाहिए विल पावर होना चाहिए तो मुख्षमति जी जो ठकेवे मुख्षमति थे उनको हमने दोराने का काम तो हम लोग सही भाद बोलते थे बोलिये कि जाती जद्गर्णा अधारित गर्ना के बारे में यहीं न हाउस्याम यहीं न बैटे थे यहीं से परस्ता आँके थे घ्रते रहां कि आप पहले से मांग करते में हमारे इसमाल को छोड़के तो सब्स्राइब बात है किने घ्राइब पताईन क्या के भाध वाल लोग बुलता था को सुलिधिनलला वहान बढ़ा भादीवक्ता कि क्या ना हैं उनका सुप्रीम पहले कोड़ कर दिया था जो हम लोग के जाती है धारिद करारी हैं तो आप टो जैनुए नहीं न परकूरी के साथ हमारे पिता के साथ आप काम कर चुके हैं आप उस वक्त है हम भलनी मीरा जनव नहुआ वह यपोछ छोटे होंगे लेकिन आप तो जवां थे आपको तही पता था कि करpuri जी जब आरक्षय बढ़ाये थे उनकी सरकार थी जतन संग जो था उस सरकार में था जब करपुरी जी जब अरक्षन बढहा दिये तो यहीत जOn संग वला में विचल्पोना करPㅎ जी को मुख्मत्रिय पत्ष्प्षे हटाया कॉह हठाया आप काहां बेढ़े आप करर द्रमने का दॉलने और आप काहां बेढ़े मुख्मत्री जी और वह ही जन्चंग वा भाखपा वाले कहते थे क्या बोलते थे हारक्षन चाही कहां चाही करकुरिय जी तो हम नहीं बोलेंगे नहीं बोलेंगे यह बोलते आप हैं और आप कहां चलेंगे मुख्स sweets विजी बताईया हम अगर गलत बोल रहे तो इस बात को पताये विजेंदर जी विजे जी आप लोग सब लोग उसमें रहे भाई को अला कि पता ने उसमें विजे जी साध कॉंगरेश में से लेकिन वांत से यह समाजवादी भी रहे हैं यह तो इतना समलोक का सयोग रहा करकूरी जी को भाड़तरस्र न मिला तुरी लोग भाड़तरस्र में दील बना लिए डील कर लो dream करलो यह राधा गयू देगे दिंतर गड़ denkना है समान नहीं करते हैं आप लोग डीलिंग करते हैं डीलिंग करते हैं भाता के लालू जी का जब सरकार था तो उसमें साथ 12 या 14 परसेंट था राबरी जी के सरकार में 18 परसेंट हुआ उसके बाद जो है आप आये तो और बढ़ गया हम लोग आये तो 75 परसेंट तो हम लोग लेही गे लेकिन 24 के आसपास जो है अती पिछरों का आरक्षण जो है वो मिला तो हम लोग तो इस सब काम करते रहें और हम लोग विचार धारस को मानने वाले लोग हैं हम लोग सिद्धांतवादी लोग हैं एक जड़ा खड़े रहते हैं तो मजबूती के साथ खड़े रहते हैं इधर उधर हम लोग नहीं करते हैं तो इसलिए उपाधर्श मौदे हमक तो किसी बात का डर नहीं, फिकर नहीं, हमारे पिता लालु जी है और उनका खून मेरे अंदरम लालु जी का बेटा है, इन सब शीजों से घबराते और डरते नहीं है, शंघर्श करते हैं और लड़ते हैं, तो हम लोग लड़ाई जो है लड़ने का काम करेंगे, और आप मु क्रेडित ले रहा था, मेरा डिपार्टमेंट विभाग, राजेडी का, मेरे हमारे मंत्री, हम लोग ने नौकरी दिया 17 महीने में पहले तो नहीं मिलता था, तो क्रेडित क्यूं ना ले? अब आप लोग सरकार बना लिए, एक मैंने बहुते हैं, सुन तो लोग, सुनना ही चाहते हैं, आप ही के हित में बोलना चाहते हैं, तो आप बोले क्रेडिट का समराजी, विजेश चदाजी, ही हम आप लोग को पहले सचेहत कर दे रहे हैं, सचेहत इस बात का करें कि महागडबंधन की सरकार तो हम लोग नहीं रहते तो फिर से भुमुक मत्री नहीं बनते, लेकिन एक बात समझीए, अगर आप लोग अभी सरकार में हैं, जो काम होगा, उसका फ्रेजिक नहीं लीजेगा, तो मुक्त मत्री जी हम लोग 17 महने जब थे सरकार में, तो उसका क्रेडिट क्यों ना ले, आप लोग बताएं क्यों ना ले, अब आप लोग सरकार में आए भाटपा के लोग अनितीजी बोलेगे कि नए क्रेडिट में लेना क्रेडिट के वर मेरा अपलोग क्या करिए इस था कौई किया कर दो किया कर दो कि कर दो कि अ एक एड़े बैट कि सामती सांती हम लोग कि पिछला जब सत्र चल गा था उपाधेश मोजे जब पिछला सत्रह चल रहा था तो मांजी जी मांजी जी अपनी बात को रख रहे थे अपनी बात को रख रहे थे तो मुख्य मंत्री जी एक मुख्य मंत्री जी जी रहे गुस्टा में आए गुश्चा में तो आएं तो आएं लेकिन उसके बाद मांजी जी का रियाक्षिन बाहर हुआ था मुखमलतरी जी अब बाहर जाके बोले थे कि आपको जो है कोई गलत खलत दवा खिला देता है बोले थे हम नहीं बोले थे हम नहीं बोले थे हम नहीं को गलत खलत दवा खिला अब हमको पूरा मांजी जी पर भरोसा है कि अभी अच्छा दवाई कराई के मांजी जी ख्याल ज़रूर करिएगा आप बड़े हैं आपका सब जवाब मेरे यहां है कोई ने जरूर दीजे ना कोई दिकत ने हमको तो आप दवाई अच्छे से खिलाए पिलाए और थोड़ा बंगले में कमड़ा ले ले लेते जा के ले लिजिए अगर जाए सच में अगर चिंतार तो आप समड़ा ले लिजे वना आज अगर आप बोलेगा तो अपना वच़र वापす ले लिजेगा जो मुख्मलसी जी के बाहर बाहर बोलेगा अधनी अहाई था आप को म।क्रम बात मुका मिलें आपको आपको अपनी बात लखने के मौका मिलेगा तो बच अब और येाँ आपको मौका मिले अब जो अब बोलिएगा बोलिएगा अच्छा से बुलिएगा बचिए ऑनो नया बात बोली रूह तो हमने उनको को बोल दिया तो साथ गे तोु हमने रीव कर दिया वह उधर चले अधा है उन कमरा लेकर करके ठीक से दवाई आगे तो हमने तारीफ कर दिया, वो उधर चले गे तो हमने बुड़ाई कर दिया, कौन नहीं कर रहा है, सब तो करी रहा है, कौन नहीं कर रहा है, इसमें नया बात क्या बोड़ रहा है, हम तो चिंता की बात रहा है, कि आपको अगर सही में चिंता है, तो बगल में कमरा लेक करके ठीक से दवाई कीजिए नहीं है तो अपना सब्सक्राइब बात लगने वाले बात नहीं है हम तो छोटे हैं बड़ा आपका हिर्दय है इतने बजूर्ग है हमारे अभीबाबा के बच्चा को नों गल्ती-कल्ती करता है तो छमा कर देना चाहिए दिल बड़ा रखिए त आज ही ना मौका बेना इसके बाद तो हम जनता के बीच है जो हमारी मालिक है जनता सदन कैसे चलेगा हो तो हमको पता है कि भाजपा का शादी स्पिकर है आने वाल आजो भी होगा तो सदन कैसे चलेगा हो तो हमको पता है तो को मतलब ने हम तो जनता के बीच रहेगे काम कर करेंगे जन्ता के बीच रहेंगे ऊसकी हमको कोई शिंता नहीं कर इस अम पसके हम लोग यह एस बात को ध्यान के हें संभाव का अस्थिर्ता जब तक नहीं रहेगी कोई सरकार के जबता कोई स्टेडिलिटिंगी रहेगी सरकार में तब तब विकास संभाव नहीं है और हमको तो पीड़ा होती है जनता दल युनाइटेट के विधायकों के प्रती इस बात के लिए कि मुक्तिमंती जी तो इधार से दर्ग भागुना कर लेते हैं जो कर दा है कर लेते हैं लेकिन जनता के बीच तो वह आप विधायक लिए तो क्या बोलिए तो गरियात रहा पहले अब तु बढ़ाई करता रहा क्या बोलिए हमने नौकरी दिया ही कहींगे हाँ बात कर रहे हो हाँ तो तो दूश्रा दूश्रा एक विधायक अगर मेरे को जुटला दे कि आप सच बात बोल रहे हैं आजपा का लोग का तो शपत गराद जब वह उस्से एक दिन पहले ही सारा टाच से पोस्टिंग हो गया अब तो यहीं बोलेंगे मुखमकी जार दे अभी तो हुआ आप तो कहले नाम दे रहे हैं अफसर साही इतना हवी है यह हम नहीं हम नहीं आप ही लोग बोलते हैं आप ही लोग बोलते हैं अरे सब फूटेज है कॉन-कॉन बोला है सब का फूटेज है सब दिखा देंगे हैं इतो सब्राइच्वादरी जी सपत पहले डिल्ली में इंटर्व्यू दे एक थे जरा फिर से देख लिजेगर आपको बोलने की क्या जो हम तो अपने आप लोग बोलते हैं करते हैं सब बोलते हैं को हम इतना कहरें मुक्वद्री जी कि कुछ भी लोग कि अभाज्पा शिरी जरी अवारे गडवदन से महागडवदन से आज मजगूरान देख लिए कुछ भी लोग इवेंट मैनेजमेंट करते रहे हैं हों कुछ भी धर्म कर राजिती करते रहे हों लेकिन हिंदुस्तान में अगर सबसे जादा किसी को डर भाजपा को था तो पिहार से धर था आप से डर था हम साथ थे उसका डर था हम दिल से बोल रहे हैं और मुख्यमंति जी सांते सांते आपको चिंता करने की जरुवत नहीं है आप हम जब हेल्थ मिनिस्टर से तो दो ती के लिए पड़ा है भाई यह फॉब्लिक हेल्ट के अडर का जिसमें स्वास्रिभा के करिव का हमने बोल दिया के एक लाग तीस अजाद लोगों का वेकेंशी का है करवाद दीजे करवाद जी किस्तना बार हम सूरे मेरे पास मेसेज है विजे जी को मेसेज कि सब यह वाला पॉब्लिक हैल कर दिये हैं और यह कैबिनेट ही भी नहीं आ रहा है कम इस पे तो किजिए लोगों को बहाली होगी रिक्षपते हैं भड़ा जाएगा काम किया जाएगा मेसेज लोगों को अच्छा जाएगा यही तो अजंडा था तो हम तो देखे ना आप लोग अगर 12000 वोट के अंतर से शल कपड़ करके जीत के 2020 में आएं तो पांच साल के लगठा पांच साल में अभी तो सारे तीन साल कर गया उसमें से हम लोग 17 महिना रह लिए उसमें सत्रह चोर अचा चा बहिया चोर दर्वाजी से अगर हम घुचे तो चोर का दर्वाजा किस ने प्रालाद जी सबसे बुजूर्ग अलाव सांती सांती देर नहीं बिहार की जनता सुनना चाहती है जानना चाहती है कि नौ बार शपत आप क्यों लिए एक साल में तीन बार शपत क्यों लिए लेकिन हम तो यही दा खाली कह रहे हैं कि भई जो प्रालाद जी है हम आपका धन्यवाद करते कितना दिन तक आपने पाटी का धेंदा बुलत करके रहे हैं और आप स्वस्त रहिए माने मुक्तमत्री जी और सरकार से यही आगरा होगा कि जो आपका बात हुआ है उस पर वो खड़े उतर कोई आए ना आए जब समय आएगा तो तिजश्वी आएगा कि कसम आप किया जाएगा याद किजिएगा मेरा छोटा भाई चेतन जब ठक ठका करके कहीं आप लोगोंने कुछ नहीं किया तो हमने टिकेटिस को दे करके जिताने का काम है और इनके पिता के गुल पे नहीं इनके गुल पे नौजवान नो गोड़ बाप है लंबा चलना नया टीम बनाना है नौजवानों को हमने बने टिकेटिस दिया नौजवान आए राज़िसी में राज़िती करें सक्रात्मक राज़िती करें बिहार को अगे लेकर कि जाए ठकावाँ लोग नहीं चाहिए था हमको लेकिन हमको पता है क्या क्या मजबूरी है यह कोई नई बात नहीं है बहुत दिनों से पीरित है और इस पीरा में ही कहीं भी रहे हम इसके साथ है और निलम जी जो आप महिला है आपने जो निले लिया हम स्वागत करते हैं करेंगे निलम जी निलम जी आप महिला है हम आपके निद्ने का स्वागत करते हैं बात बने ना बने बात में हमको जरूर याद कीजिएगा और एक का बहुत मस्ति जी हमने फाइल कर दिया था अगे भी बढ़ा धे था विजएब आबू देख लेंगे देख लेंगे देखते ही रह रहे हैं ना जो जीुका दो बो का तो आशा दी दिलो का मान देवाला करवा दीजिएगा आशा मता हम लोग के सरकार में हम लोग सब का राय बना था जिसमें जितने आप लोग सब लोग मीटिंग में से सब लेट के पार्टी सब नेता को आप बुलाएं इसमें आपका भी मिलेशा आपका काम किया है उस पर हम उत्पुमली नहीं उखा रहे हैं आपने काम क्या मानदेव बढ़ाया हम लोग कभी साथ रहा हमने भी बोला कि यह यह कर रहे हैं यह भी किजे यह जो जितना मूँ था उतरह हम कहते थे इज़ता सम्माल ठीक अपने मूँ से ज़ादा हम नहीं कहते थे तो हम तो एक एक चीज़ और सांथी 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 अब हम कॉंपलूट करेंगे बस अब आप लोगों की सरकार बनी है आप कार जो है हमारी मांग है कि ओल्ड पैंचन नीती को आप लोग जरूर लागू कराईएगा शामरार जी इधार उधर सिधार जी को ना भेजा जाए तो सिधार जी का मत चुनिया या ओल्ड पैंचन नीती आप करवाईए क्रेडिट हम आपको दे ओल्ड पैंचन और अब तो विजेंदा जी को जब भी देखते हैं तो हमको केंद्र का योजरा में कितना घटाटी कर दिया बिहार के लिए वही यादा आता है केंद्र से का ने ही किया हूँ किया जब के बोलो यह किया वह किया तो इससब फीक है लेकिन आप क्या इस पे जाए आप मुख मंती जी तो आग बभूला हो जाते हैं केबिडेट में कोई भी प्रस्था पर अगर केंद्र का जितना भी यंश था शेयर था अगर केंद्र के करता है तो आप जरूर मुख मंती जी जो है केंद्र जो पैसा दे है कि कहां दे रहा है लेकिन कुछों देता है तो मोदी जी के पॉकेट का नहीं है बिहार के लोगों का है जरूर लीजिएगा इसमें कोई नहीं आज इसको भी स्वास्च मंतरी बनाईएगा प्रटे अम्रीजी से पूछ लीजिएगा एको कार्ड बनता ना जिसका मोदी जी परचार करते हैं बिहार का भी वैसे ही योजना आप लुग लाएं कि जो मज़ूर बाहर रहेंगे उनक पांच लाग तक का जो है तुरां अब क्या होता पहले रिवार्श होता था इलाज करा लो तो पाज़ पैसा अपना दो फिर बार में पैसा भंजाते रहो इसमें क्या पहले ही पैसा इमिडेटली जो है मिल जाएगा इस सब काम करा दीजिए बाकि डबल इंजन की सरकार हो है आप लोगों की तो हमको पूरा विश्वास से कि पढ़ार मस्जी साफ मिले होंगे तो आपने विशेष पैकेज की मांग की होगी लेकिन विशेष पैकेज नाम दे करके अंदर गुबारा नहीं होना चाहिए और कम से कम विशेष राज का तो दर्जा दे दे हम लोग तो हम सभी अपने महागरबंधन के साथियों को तहे दिल से धन्यवाद देते हैं इस लड़ाई में आप लोगों ने हम लोगों का स्ताफ देने का काम किया है और आप सब लोगों को हमारी तरब से बहुत-बहुत शुपकामना है मुख्मत्री जी स्वस्त रहिए कभी कोई बा हो तो हम हाजिर है उस पर कुछ शिंता की बात नहीं है